Hello friends, welcome back to my channel. जैसा कि हमने पहले कहा था कि हम पैराग्राफ की सीरीज़ स्टार्ट करेंगे, हिंदी पैराग्राफ और इंग्लिश पैराग्राफ की, तो आज उस सीरीज़ में हम पहला वीडियो लेकर आए हैं। ये पेपर 2019 दिसंबर का है, तो इसका पैराग्राफ देख लीजिए, क्योंकि हम पहले बोल चुके हैं कि पैराग्राफ देखने से पहले आपको क्वेश्चंस देखने ज़रूरी हैं। तो हम सीधे क्वेश्चन पर आते हैं कि क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है। अनुच्छेद के आधार पर हमें किस पर सर्वाधिक ध्यान देने की ज़रूरत है। नंबर टू है, अनुच्छेद के अनुसार गणित, भूगोल, इतिहास आदि विषय हैं। ये दो क्वेश्चन जैसे आपने देखे, ठीक है। तो पहला क्या है, अनुच्छेद के आधार पर हमें किस पर सर्वाधिक ध्यान देने की ज़रूरत है। तो अब हम अपना पैराग्राफ देखेंगे। आधुनिक शिक्षा का नतीजा हमने देख लिया है, हमने उस शिक्षा का नतीजा भी देख लिया जिसमें विकसित विज्ञान का सबसे महत्वपूर्ण स्थान है, जिसके कारण व्यक्ति को कहीं भी या जितना भी मिलने के बावजूद तृप्ति नहीं होती। इसका कारण यही है कि शिक्षा के स्वाभाविक और आवश्यक अंगों को छोड़कर हमने ऐसे विषयों पर अधिक ध्यान दिया है जो मनुष्य का एक तरफा विकास करते हैं, जिनके कारण व्यक्तित्व का बड़े से बड़ा भाग अतृप्त रह जाता है। बाल्यावस्था में भी कला शिक्षा को अभी तक उचित स्थान नहीं मिला है। जहाँ मिला भी है वहाँ बच्चा ग्यारह बारह वर्ष का होते ही उसके शिक्षा क्रम में कला प्रवृत्तियों को निकाल दिया जाता है, ऐसा ही हर्बर्ट रीड ने कहा है। हमारा अनुभव हमें बताता है कि हर व्यक्ति 11 साल की उम्र के बाद किशोर अवस्था और उसके बाद भी सारे जीवन काल तक किसी न किसी कला प्रवृत्ति को अपने भाव प्रकटन का जरिया बनाए रखता है। तो आपका पहला क्वेश्चन क्या था कि अनुच्छेद के बारे में हमें किस पर सर्वाधिक ध्यान देने की ज़रूरत है। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं इन्होंने क्या बोला है, कला प्रवृत्ति पर ध्यान देने की ज़रूरत है। तो हमारा इसका पहला आंसर क्या हो जाएगा, कला प्रवृत्ति, बी हमारा आंसर हो जाएगा। इन्होंने यहाँ पर एक्सप्लेन भी किया है कि अनुच्छेद के आधार पर हमें कला प्रवृत्ति पर सर्वाधिक ध्यान देने की ज़रूरत है। नंबर टू देखिए, अनुच्छेद के अनुसार गणित, भूगोल, इतिहास आदि विषय हैं। तो ये आप थोड़ा सा अपना माइंड यूज़ करके भी कर सकते हैं कि गणित, भूगोल भाव प्रधान नहीं होते, बोध प्रधान नहीं होते, कला प्रधान भी नहीं होते हैं। गणित, भूगोल, इतिहास हमारे कैसे होते हैं, ये तर्क प्रधान होते हैं, ठीक है। तो अब हम पैराग्राफ में भी इसको ढूंढ लेते हैं कि तर्क प्रधान कहाँ पर लिखा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए गणित भूगोल कहाँ लिखा है। सिर्फ आपको ये देखना है कि गणित भूगोल कहाँ लिखा है, आपको आगे पीछे कुछ भी नहीं पढ़ना है। आप जितना ज़्यादा पैराग्राफ को बार बार पढ़ेंगे उतना आपको कन्फ्यूज़न होगा और टाइम भी आपका वेस्ट होगा। तो यहाँ लिखा है ना गणित भूगोल, तो यहाँ पे क्या लिखा है, बुनियाद तार्किक है, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो गया, तर्क प्रधान, ठीक है। तो ये दो आंसर आपके हो गए हैं। अब थर्ड क्वेश्चन पर आते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, ज्ञान विज्ञान को बहुत अधिक महत्व देने के कारण, जब हम ज्ञान विज्ञान को बहुत अधिक महत्व देते हैं तो हमारी क्या होती है, समाज में विभाजन, ठीक है। ज्ञान विज्ञान को बहुत अधिक महत्व देने पर समाज में विभाजन होता है, फूट पड़ती है। ये देखिए कहाँ पर लिखा है, कि समाज में फूट पड़ रही है, विभाजन हो रहा है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। किशोरावस्था तार्किकता की प्रधानता और भाव के अभाव में का रास्ता अपना रही है। तो किशोरावस्था जब ज़्यादा ज्ञान विज्ञान की तरफ बढ़ेगी, तार्किकता की प्रधानता रहेगी, भाव का अभाव रहेगा, तो किशोरावस्था किस तरफ जाएगी भाई? पतन की तरफ जाएगी। ज्ञान, कर्म, प्रगति ये तो पॉजिटिव है, ठीक है, तो क्या होगा? पतन की तरफ जाएगी। इनमें से कौन सा शब्द समूह से भिन्न है? ये आपका पैराग्राफ से थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, नंबर फाइव। अब ये देखिए चारों ऑप्शन आप पढ़िए, तार्किक, साहित्यिक, स्वाभाविक, इन सभी में क्या हो रहा है? एक प्रत्यय की जो है भाव आ रहा है, लेकिन अभिव्यक्ति ये इसमें एक प्रत्यय नहीं है, तो आपका डी इन सबसे भिन्न हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज की तालीम भी इसी दौड़ में साथ दे रही है। वाक्य में निपात, निपात आपको बताना है। तो निपात क्या होता है, आप इसके एक्सप्लेनेशन में देखिए, जब बात पर जोर देने के लिए निपात का प्रयोग किया जाता है, तो आज की तालीम भी, भी वर्ड जो हमारा है वो बात पर जोर दे रहा है, तो वो क्या हो जाएगा हमारा निपात हो जाएगा, ठीक है। विकसित शब्द में प्रत्यय क्या है? क्वेश्चन नंबर सेवन, विकसित, तो यहाँ पे कौन सा आ रहा है? इत प्रत्यय, विकास धन इत, विकसित, ठीक है, तो यहाँ पे इत प्रत्यय है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अनुच्छेद के आधार पर कहा जा सकता है कि आधुनिक शिक्षा का नतीजा है कैसा है? सुखद, औसत, पता नहीं। तो जितना भी अभी हमने पैराग्राफ पढ़ा है तो उसके अकॉर्डिंग क्या है हमारा? दुखद है, ठीक है। जिन्होंने भी पैराग्राफ नहीं, थोड़ा सा भी रह गया है वो थोड़ा सा उसको अच्छे से देख सकते हैं दोबारा से कि हमारा अनुभव हमें बताता है कि हर व्यक्ति कहाँ पर थे। हम आज के सभी विषय जिन पर हम अपनी एकमात्र श्रद्धा रखते हैं, जैसे गणित, भूगोल, इतिहास, रसायन शास्त्र और यहाँ तक कि साहित्य भी इस तरह पढ़ाए जाते हैं, उन सबकी बुनियाद तार्किक है। इन पर एकमात्र जोर देने के कारण कला प्रवृत्तियाँ जो भावना प्रधान होती हैं पाठ्यक्रम के करीब करीब निकल जाती हैं। ये प्रवृत्तियाँ केवल पाठ्यक्रम से ही नहीं निकल जाती, बल्कि इन तार्किक विषयों को महत्व देने के कारण व्यक्ति के दिमाग से भी बिल्कुल निकल जाती हैं। किशोर अवस्था को इस तरह गलत रास्ते पर ले जाने का नतीजा भयानक हो रहा है। सभ्यता रोज़ ब रोज़ बेढब होती जा रही है, व्यक्ति का गलत विकास हो रहा है, उनका मानस अस्वस्थ है, परिवार दुखी है, समाज में फूट पड़ी है और दुनिया का ध्वंस करने का ज्वर चढ़ा है। इन भयानक अवस्थाओं का हमारा ज्ञान विज्ञान सहारा दे रहा है। आज की तालीम भी इसी दौड़ में साथ दे रही है, ठीक है। तो हम समझ गए कि हमारा पैराग्राफ क्या कहना चाह रहा है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कौन सा रह गया, नाइन नंबर। आधुनिक शिक्षा में किस विषय को सबसे अधिक महत्व दिया जा रहा है? तो हम पढ़ चुके हैं कि किसको दे रहे हैं, विज्ञान को दे रहे हैं, जिसकी वजह से हमारी जो किशोरावस्था है वो पतन की तरफ जा रही है, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। अब हम नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ जाते हैं जो कि आपका पोइट्री है। तो हम ये पहले ही कह चुके हैं कि आपका अगर आप लैंग्वेज वन लेते हैं तो एक पैराग्राफ आपका प्रोज होगा, एक पोइट्री होगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपका जो आप इसको पहला क्वेश्चन देखिए, हिमकिरीट का आशय है। हिमकिरीट का आशय क्या है?
पैराग्राफ देखिए, साकार दिव्य गौरव विराट पौरुष के पूंजीभूत ज्वाल, मेरी जननी के हिमकिरीट, मेरे भारत के दिव्य भाल। तो हिमकिरीट का मतलब यहाँ पर क्या है? हिम, हिम माने बर्फ, बर्फ का मुकुट, ठीक है। ये थोड़ा सा आप अगर पैराग्राफ नहीं भी पढ़ेंगे तो भी कुछ क्वेश्चंस आपके ऐसे ही हो जाएंगे, लेकिन आप, आपको अपना माइंड जो है वो बिल्कुल ओपन रखना है, ठीक है, घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना। तो हिम किरीट का आशय क्या है? बर्फ का मुकुट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नगपति का विग्रह और समास होगा। तो नगपति, नग माने क्या होता है? पर्वत, नगपति पर्वतों का पति, ठीक है। तो समास यहाँ पर क्या होगा? तत्पुरुष, ठीक है। अब ट्वेल्व नंबर देखिए, किस पंक्ति में कहा गया कि हिमालय शक्ति की ज्वालाओं का ढेर है? शक्ति की ज्वालाओं का ढेर। अब हम पंक्ति देख लेते हैं भाई कि कहाँ पर ज्वाला लिखा है। साकार दिव्य गौरव विराट पौरुष के पूंजीभूत ज्वाल, यहीं पर देखिए ज्वाल, ज्वाल, ज्वाला, ठीक है। तो पौरुष के पूंजीभूत ज्वाल, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा सी, ठीक है। इसमें आपके ज्वालाओं का ढेर हिमालय को कहा गया है। क्वेश्चन थर्टीन देखते हैं क्या है हमारा। क्वेश्चन थर्टीन है, जिसे जीता ना जा सके उसके लिए कविता में कौन सा शब्द प्रयुक्त हुआ है। देखिए आप कुछ क्वेश्चंस आपके ऐसे ही हो जाएंगे, लेकिन फिर भी इन्होंने यहाँ पर कविता में कौन सा शब्द ये जोर देकर बोला है, तो आप एक बार कविता ज़रूर पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं युग युग में अजय, ठीक है, युग युग में अजय निर्बंध मुक्त। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, जिसको जीता ना जा सके अजय। अखंड क्या होता है, जिसका खंड या टुकड़ा ना हुआ हो। अमर जो ना मरे, दिव्य अलौकिक अति सुंदर और भव्य, ठीक है। फोर्टीन देखिए, निस्सिम शब्द में कौन सी संधि है? निस्सिम यानी कि निधन सिम, निधन सिम, तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, विसर्ग संधि, ठीक है, निधन सिम निस्सिम। अब फिफ्टीन क्वेश्चन देखिए क्या है आपका, हिमालय को यतिवर कहकर संबोधित किया गया है क्योंकि यतिवर, हिमालय को यतिवर कहकर संबोधित किया किया गया है क्योंकि वे समाधि में लीन है, ठीक है। अब सिक्सटीन क्वेश्चन देखते हैं, प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा का आकलन करने का उद्देश्य है। प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा का आकलन क्यों करते हैं कि बच्चा अभिव्यक्ति कर पा रहा है या नहीं, उसके मन में जो विचार हैं वो उनको बता पा रहा है या नहीं। उसमें पठन, लेखन और बोलने के लिए इतना जोर नहीं दिया जाता है। सबसे पहले तो बच्चा सिर्फ अपनी अभिव्यक्ति कर पाए, उसके मन में जो विचार है वो बता पाए, ठीक है। इसका राइट ऑप्शन है बी। अब देखते हैं सेवनटीन क्वेश्चन क्या है, इनमें से कौन सा भाषा आकलन में सबसे कम प्रभावी तरीका है। तो श्रुतलेख जो होती है ना कि आप इमला बोल रहे हैं, बच्चा एज it is उसको नोट कर रहा है, ठीक है, तो ये इतना प्रभावी नहीं होता है। कहानी कहना, घटना वर्णन करना, कहानी लिखना, ये क्या होता है, बच्चा अपने अपने माइंड का खुद यूज़ कर रहा है इन सब में। लेकिन श्रुतलेख में क्या है, वो बस टीचर को फॉलो कर रहा है, टीचर जो बोल रहा है वो लिख रहा है, तो ये ज़्यादा प्रभावी तरीका नहीं है। तो आज हम इसमें सिर्फ दो पैराग्राफ ही लेने वाले थे, बट टू क्वेश्चंस और हमने ले लिए हैं। आगे की सीरीज़ में कोशिश करेंगे कि सिर्फ पैराग्राफ और वीडियो छोटी बने। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe ज़रूर करें। Thank you so much.